Hello students, welcome back to PKT Educational Update channel. Students, class twelfth का एक नया अपडेट आया है कि जो मूल्यांकन पद्धति अभी जो cbse board द्वारा घोषित की गई है, तीस अनुपात तीस अनुपात चालीस का जो अनुपात बनाया गया है ट्वेल्थ के रिजल्ट के लिए, तो वो सुप्रीम कोर्ट द्वारा हरी झंडी दे दी गई है। परंतु उसके बाद भी बहुत से छात्र छात्राएं इस जो फार्मूला है उससे असंतुष्ट हैं। तो उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस फार्मूले से सेटिस्फाई नहीं है और चाहते हैं कि ऑफलाइन मोड में एग्ज़ाम हो, फिजिकली वो एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी है। सुप्रीम कोर्ट ने cbse से कहा था कि ऐसे बच्चों के लिए जो इस रिजल्ट पद्धति से संतुष्ट नहीं होंगे उनके आप एग्ज़ाम कब लेंगे, उनकी भी आप तारीख घोषित करिए। तो उसको देखते हुए आज सुप्रीम कोर्ट में cbse ने तारीख का ऐलान किया। ये बताया कि 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच वो बच्चे एग्ज़ाम दे सकते हैं जो इस रिजल्ट पद्धति से संतुष्ट नहीं होंगे। जो मूल्यांकन पद्धति अभी cbse द्वारा घोषित की गई है, जिससे जो भी बच्चे सेटिस्फाई नहीं हैं इस फार्मूले से, वो ऑफलाइन मोड में फिर एग्ज़ाम दे सकते हैं। और उसमें भी अभी कोरोना की कंडीशन देखी जाएगी, जैसे अभी कंडीशन कंट्रोल में है तो 15 अगस्त से 15 सितंबर का टाइम दिया है cbse की तरफ से। इसमें जो प्राइवेट स्टूडेंट्स हैं, जो पत्राचार वाले हैं या जिनको कंपार्टमेंट आई है, वो स्टूडेंट्स भी परीक्षा दे पाएंगे। तो कुछ मुख्य विषयों की परीक्षा होगी, ऑफलाइन मोड में होगी और उनके नंबर ही आपके अंतिम माने जाएंगे, उसी के हिसाब से फिर आपकी मार्कशीट बनाई जाएगी। पर फिलहाल cbse ने यह भी कहा है कि 31 जुलाई तक हम ट्वेल्थ के परिणाम घोषित कर देंगे। जो अभी रिजल्ट फार्मूला दिया है cbse द्वारा, उस पर अब काम स्टार्ट हो गया, रिजल्ट बनने को लेकर तैयारी स्टार्ट हो चुकी है, तो उसके अनुसार रिजल्ट बनाया जाएगा। इसके बाद जितने भी स्टूडेंट्स रिजल्ट आने के बाद यदि इससे सेटिस्फाई नहीं रहते हैं तो फिर उनसे ऑनलाइन आवेदन भरवाए जाएंगे एग्ज़ाम देने के लिए। तो फिर जितने भी स्टूडेंट्स एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच एग्ज़ाम दे सकते हैं और उनका रिजल्ट भी फिर सितंबर के लास्ट तक cbse द्वारा घोषित कर दिया जाएगा, ताकि वो आगे कॉलेजेस में एडमिशन ले सकें। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए खुशखबरी है जो चाहते थे कि ऑफलाइन एग्ज़ाम हो, फिजिकल मोड में हो, तो उन लोगों के लिए ये अभी नया अपडेट आया है। बाकी और भी जो अपडेट आता है मैं फिर इस चैनल पर लेकर आता रहूँगा, तो आप चैनल से जुड़े रहिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि education से रिलेटेड सभी न्यूज़ आपको टाइम पर मिल सके। Thank you, thank you so much.